नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Electoral Bond scheme के बारे में। ये न्यूज़ पिछले एक महीने से काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है और हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। दोस्तों आपको इसके रिलेटेड तो कई सारे वीडियोस इंटरनेट पे ऑलरेडी मिल जाएंगे यूट्यूब पे, लेकिन वो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर कंट्रोवर्शियल नेचर के कंटेंट उसमें ज़्यादा हैं। किसने क्या कहा, किस पार्टी को कितना चंदा मिला, फिर उसकी क्या एलिगेशंस थी, ये सब हमारे किसी काम का नहीं है। हमारे जो काम का है हम आज उसको देखेंगे from UPSC examination point of view, या अगर आप किसी अदर स्टेट पीसीएस का एग्जामिनेशन दे रहे हो उसके लिए, जैसे बीपीएससी हो गया या यूपीपीसीएस का। तो लेक्चर शुरू करने से पहले सबसे पहले हम समझते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड होते क्या हैं। दोस्तों मान लीजिए कि अगर आपको किसी भी पार्टी को चंदा देना होता तो आप क्या करते। पहले कुछ ऐसे प्रावधान थे 2018 से 19 से पहले कि आप सबसे पहले तो अगर आप किसी पार्टी को चंदा देना चाहते हैं तो कैश लेके जाइए, चेक लेके जाइए, जो भी मेथड था, तो आप उसे डायरेक्टली उस पार्टी ऑफिस में जाके चंदा दे देते थे, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, जब 2018 में ये लॉन्च हुआ Electoral Bond scheme 2019 से गवर्नमेंट ने ये बोला कि आप डायरेक्टली पार्टी को चंदा नहीं दे सकते, आपको सबसे पहले ये बॉन्ड खरीदना पड़ेगा। तो ये बॉन्ड कहाँ पे मिलता है? ये बॉन्ड मिलता है एसबीआई के कुछ नोटिफाइड ब्रांचेज हैं, उनमें ये बॉन्ड अवेलेबल होता था। अभी हालांकि ये स्ट्रक डाउन कर दिया गया, तो ये वहाँ पे अवेलेबल होता था। कोई भी इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स या फिर कंपनी इसको परचेज करेगी और फिर अपने मन चाहे पॉलिटिकल पार्टी के पास जाएगी और उनको डोनेट कर देगी, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो या भाजपा हो। अब ये पार्टी मेंबर्स क्या करेंगे, फिर ये उस एसबीआई ब्रांच में जाएंगे या जहाँ पे भी जाएंगे, उनका अकाउंट जहाँ पे जिस भी ब्रांच में हो वहाँ पे इस बॉन्ड को लेके जाएंगे और वहाँ से इनकैश कर लेंगे। मतलब जितने का भी बॉन्ड होगा वहाँ से ये इनकैश कर लेते थे, ठीक है। तो इस तरीके से ये चंदा दिया जाता था। लेकिन इसमें कुछ इश्यूज़ आए। क्या इश्यूज़ थे, आइए हम समझते हैं। सबसे पहले तो आप समझिए कि इसकी क्रोनोलॉजी किस तरीके से थी। 2017 में Electoral Bond scheme को एज अ फाइनेंस बिल प्रस्तुत किया गया। सितंबर 2017 में ही एक एनजीओ है एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स, उन्होंने इस स्कीम को चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट में। गवर्नमेंट फिर उसके बाद जनवरी 2 को 2018 को ये नोटिफाई करती है कि हम Electoral Bond scheme लॉन्च करने वाले हैं। उसके ठीक पाँच साल के बाद अक्टूबर 2023 में पांच जज की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कमेटी बैठती है, जिसके हेड थे अपने chief justice of India D Y Chandrachud. उन्होंने इसकी हियरिंग शुरू कर दी। 15 फरवरी 2024 को ये डेट याद रखिएगा, जो स्टेट पीसीएस वाले हैं खासकर उनको ये डेट भी पूछा जा सकता है कि कब ये वर्डिक्ट आया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरी ही स्कीम को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार कर दिया है, ठीक है। बोला है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है, तो इसको जो है आप वापस ले लीजिए। अब जो Electoral Bond scheme सरकार का क्या उद्देश्य था, क्यों लॉन्च किया गया था, वो कहते थे कि जो पॉलिटिकल फंडिंग होती है उसको हम ट्रांसपेरेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी कि जो ब्लैक मनी सर्कुलेट होता था वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, तो इलेक्टोरल बॉन्ड के ज़रिए क्योंकि वो बॉन्ड परचेज़ किया जाएगा फिर डोनेट किया जाएगा, तो ये ट्रांसपेरेंसी जो है वो निक-, निकल के आएगी। क्या क्या इसके प्रोविजंस हैं आगे हम देखते हैं लेक्चर में, ठीक है। गवर्नमेंट का ये भी क्ले-, क्लेम था कि आपको देखिए याद करिए 2016 से जो डिजिटल इंडिया कैंपेन शुरू हुआ, तो ये जो इलेक्टोरल रिफॉर्म हम कर रहे हैं उससे कैशलेस डिजिटल इकोनॉमी को बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। तो ये ईबीएस का जो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम है उसका एक उद्देश्य था। लेकिन आपको मालूम है कि यहाँ पे कुछ ऐसे प्रोविजंस थे जो सुप्रीम कोर्ट को पसंद नहीं आए और उन्होंने इसको पूरे के तरीके से इनवैलिड करार कर दिया है। तो आइए इसके कुछ फीचर्स देख लेते हैं। ये प्रोमिसरी नोट की तरह होता है। प्रोमिसरी नोट क्या होता है कि ये कागज़ का टुकड़ा है जहाँ पे लिखा है कि एक जो पार्टी है दूसरे पार्टी को कुछ पैसे देने के लिए बाध्य है, ठीक है। तो यही ये बॉन्ड क्या होता है कि जब आप बॉन्ड लेके जाएंगे पार्टी को दे देंगे किसी पॉलिटिकल पार्टी को, फिर वो पार्टी जब बैंक में देगी जहाँ पे उनका अकाउंट है तो वो बाध्य हो जाएगी पैसा देने के लिए, ठीक है। तो ये प्रोमिसरी नोट की तरह है। बियरर बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट है, यानी कि जो भी इसको कैरी करेगा वो उसका मालिक होगा। ऐसा नहीं कि मैं अगर इलेक्टोरल बॉन्ड जो है ख़रीद के लाया तो मैं ही डोनेट कर सकता हूँ, अगर मैं किसी और को बेच भी दूँ जाके तो ठीक है वो भी जाके डोनेट कर देगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ नाम वाम नहीं है। ओके, आपने जब परचेज़ वगैरह किया तो इसकी एनोनिमिटी वो रखते हैं। इसको ख़रीद कौन सकता है? जो भारत के नागरिक हों या फिर कोई भी बॉडी कॉरपोरेट जो हमने देखा था वो लोग। ये सिर्फ रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज़ को ही डोनेट किया जा सकता है, वो भी जब उनको एक प्रतिशत जो है वो वोट मिला हो लास्ट जनरल इलेक्शन, चाहे वो लोकसभा की बात करें या लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा की बात करें। तो पिछले जो और चुनाव हुए हैं उसमें कम से कम उनको एक प्रतिशत का वोट मिला हो और वो रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज हो, उन्हीं को ये इलेक्टोरल बॉन्ड के ज़रिए हम पैसा दे सकते हैं। ओके, तो 2018 में जब इसको इंट्रोड्यूस किया गया तो बोला गया कि ये 10 दिनों के लिए होगा, यानी कि 10 दिनों के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड अवेलेबल कराए जाएंगे। मंथ कौन सा था? जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर। इन्हीं मंथ में शुरुआत के जो भी मान लीजिए अगर 10 दिन अगर नोटिफाई किया जाता है तो आपको जाके उसको ख़रीद लेना है। और ये 15 दिन की इसकी वैलिडिटी होगी, यानी कि 15 दिन के बाद ये इनवैलिड हो जाएगा। तो 15 दिन के अंदर ही अगर ये पॉलिटिकल पार्टी बैंक में जाके इनकैश करा लेती तो उनको पैसा, पैसा मिल जाता। लेकिन कुछ एडिशनल पीरियड भी दे दिए गए। मान लीजिए कि अगर किसी भी लेजिस्लेटिव विधानसभा जो है वहाँ पे किसी भी राज्य में या यूनियन टेरिटरी में अगर चुनाव है तो 15 दिन का एक्स्ट्रा टाइम, टाइम दिया गया, या लोकसभा में चुनाव है तो वहाँ पे 30 दिन का एक्स्ट्रा टाइम जो है देने का प्रावधान किया गया फर्दर अमेंडमेंट में। अब देखिए ये तो इतना सारा फीचर था जो गवर्नमेंट क्लेम कर रही थी। अभी हम देख लेते हैं थोड़ा सा आर्गूमेंट, कोर्ट का क्या कहना है, गवर्नमेंट का क्या कहना है। So the question is why did Supreme Court strike down the electoral bonds scheme? Supreme Court ने इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को क्यों इनवैलिड करार कर दिया? सुप्रीम कोर्ट का ये मानना है कि it is the violation of the right to information, जो सूचना का अधिकार है ये उसको वायलेट करता है। क्योंकि आपको मालूम है कि जो हमारे पास सूचना का अधिकार है आरटीआई, वो आर्टिकल 19(1A कॉन्स्टिट्यूशन में आता है, जो फंडामेंटल राइट है हमारा।
और इससे क्या होता है कि आप गवर्नमेंट के पास किसी भी प्रकार की सूचना है तो आप उसको जान सकते हो आरटीआई के माध्यम से। तो ये गवर्नमेंट को और भी ज़्यादा अकाउंटेबल बनाता है, और भी ज़्यादा जिम्मेदार बनाता है। तो इससे डेमोक्रेसी क्या होती है, ज़्यादा पार्टिसिपेटरी होती है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। This is the sign of good governance. Okay, तो जो सूचना का अधिकार है, क्योंकि ये वायलेट होता है because कि पॉलिटिकल डोनेशंस जो किए जा रहे हैं ना, उसमें एनोनिमिटी है। एनोनिमिटी मतलब कि उसमें गोपनीयता है, हमें पता नहीं चल रहा किस कहाँ से किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, किसी पर्सन के द्वारा कितना चंदा किसको दिया जा रहा है, कुछ भी हमें पता नहीं है। ओके, तो सुप्रीम कोर्ट का ये भी मानना है कि it is a deep association between money and politics. पैसा और राजनीति का ये खतरनाक खेल जो है चल रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे देश में आपको पता है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है, गरीबी रेखा में रहने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं। आपको मालूम है ना कि जो हमारे रिचेस्ट वन परसेंट लोग हैं वो लगभग देश का साठ परसेंट जो है मनी उनके पास है। तो देखिए कितना ज़्यादा इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है। 99% जो लोग हैं उनके पास 40% पैसा है, तो बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी है। और इसमें सबसे ज़्यादा क्या होता है कि जब भी कोई पब्लिक यानी कि आम जनता, स्टूडेंट या आप बात कर लीजिए कोई किसान अगर पॉलिटिकल पार्टी को चंदा देगी तो उसका एक अलग उद्देश्य होगा, वो इशू स्पेसिफिक होगा, उसको कोई इशू होगा, बेरोज़गारी हो सकता है, हो सकता है वो अपना लोन माफ़ करवाना चाहता हो, कृषि संबंधित कुछ चीज़ें होंगी जिसके लिए वो पॉलिटिकल पार्टी से एक्सपेक्ट करता है कि ये पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी जो है हमारे काम की होगी, इसलिए वो चंदा देता है। लेकिन जब एक ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन मेरा मतलब कहने का है कॉरपोरेशन, जब चंदा देती है तो वो बहुत बड़े पैमाने पे चंदा देती है और ये एक्सपेक्ट करती है कि गवर्नमेंट जो है उनके लिए पॉलिसी बनाए, उनके अनुरूप पॉलिसी बनाए ताकि उनका बिजनेस धंधा जो है चलता रहे। तो इसको हम कहते हैं क्विड प्रो को अरेंजमेंट, कि मैं तुमको पैसा दूंगा और तुम वही करो जो मैं कहूँगा। तो ये मनी एंड पॉलिटिक्स का एक खतरनाक खेल जो है वो चल रहा है। देखिए गवर्नमेंट ये क्लेम करती है कि इसके थ्रू हम ब्लैक मनी को टैकल करेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि this is not proportionally justified to curb black money. ये प्रोपोर्शनली जस्टिफाइड क्या होता है इसको थोड़ा सा समझते हैं। आपको मालूम होगा, ये तो पढ़ा हुआ केस पुट्टास्वामी केस जो 2017 में हुआ था राइट टू प्राइवेसी के लिए, जिसमें ये कहा गया था कि राइट टू प्राइवेसी क्या है, हमारा एक फंडामेंटल राइट है। और इसी केस में सुप्रीम कोर्ट जो है प्रोपोर्शनैलिटी टेस्ट लेके आती है। ये क्या होता है इसको समझते हैं। दोस्तों आपको बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में पता तो होगा ना कि अगर कोई भी लॉ पार्लियामेंट बनाती है या कोई स्टेट गवर्नमेंट कोई लॉ बना लेके आती है, अगर वो फंडामेंटल राइट्स को इन्फ्रिंज करते हैं, वॉयलेट करते हैं, तो उस लॉ को नल एंड वॉइड जो है साबित किया जाता है जुडिशरी के द्वारा, है ना। कर सकता है जुडिशरी, उसके पास पावर है, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर में आता है कि आप फंडामेंटल राइट्स को जो है वो नहीं ले सकते। और उसी का ये एक छोटा सा पार्ट है कि पार्लियामेंट अगर कोई भी लॉ बनाती है तो वो पार्ट थ्री में जो फंडामेंटल राइट है ना उसको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। बट उसमें एक एक्सेप्शन है, क्या कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन का।
जो आर्टिकल 19(2 में दिया गया है। कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं जहाँ पे फंडामेंटल राइट में गवर्नमेंट जो है इंटरफेयर कर सकती है, जैसे सिक्योरिटी ऑफ स्टेट है ना, पब्लिक मोरालिटी, ये सब आपने पढ़ा होगा, तो उसके लिए तो ये जो परमिशन इनको मिली है स्टेट गवर्नमेंट को कि आप जो है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लेके आ सकते हैं, ये इंटरफेरेंस हो सकता है जब आप कोई भी लॉ बनाते हो और वो इंटरफेयर कर रहा हो पार्ट 3 यानी कि फंडामेंटल राइट्स में। लेकिन ये जो परमिशन है ना, जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन का, it should not be flouted, मतलब ये लिमिट से ज़्यादा बाहर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो प्रोपोर्शनैलिटी टेस्ट ये होता है कि जो भी एक्शन अगर गवर्नमेंट ले रही है, whether an action is reasonably restricted और नॉट, ओके। अब इसका एक उदाहरण देखते हैं। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने आधार एक्ट में क्या कहा था? It is a judicial standard for resolving disputes that involve either a conflict between two rights claims और between a right and legitimate government interest. ये एक स्टैंडर्ड है, जुडिशियल स्टैंडर्ड है। अगर दो राइट्स, दो राइट्स जो है अगर आपस में हमें दिखें कि दो राइट्स के क्लेम के लिए दो पार्टीज जो हैं खड़ी हैं, तो कौन सी राइट को सुप्रीम कोर्ट को प्राथमिकता देनी चाहिए, या फिर एक जगह एक राइट है और दूसरी जगह गवर्नमेंट का इंटरेस्ट है। गवर्नमेंट कहता है कि ये जो इंटरेस्ट है ना हमारा बड़ा है ये राइट से, लेकिन वहीं पे एक इंडिविजुअल की राइट जो है वो ज़्यादा बड़ी गवर्नमेंट के सॉरी सुप्रीम कोर्ट के नज़र में हो सकती है, जुडिशरी की नज़र में हो सकती है। तो अगर इस तरीके का कन्फ्लिक्ट देख, देखने को मिलेगा ना तो काफ़ी ज़्यादा ये चैलेंजिंग हो जाता है कि इन दोनों में से किसको जो है सुप्रीम बताया जाए। ओके, तो यहीं पे प्रोपोर्शनैलिटी टेस्ट लगा के देखा जाता है। तो this is necessary to guard states arbitrary action. जैसे for example right to life, आपको पता है ना कि एक फंडामेंटल राइट है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर जो है उसका कानून बनाने के लिए आप किसी की ज़िंदगी से खिलवाड़ नहीं कर सकते, उसकी ज़िंदगी नहीं ले सकते, है ना। आप ये नहीं बोल सकते कि हमने ये धारा लगा दी है, हम किसी को मार देंगे या कुछ कर देंगे, तो ऐसा कुछ तो प्रावधान नहीं है। अब इसको थोड़ा हम और डिटेल में समझते हैं क्या चीज़ें है। 2017 में जो केस पुत्तास्वामी केस हुआ था उसमें ये कहा गया कि state action to be upheld must show, यानी कि जो स्टेट एक्शन अगर लॉ बना रहा है, कानून बना रहा है, तो क्या क्या चीज़ें, क्या क्या कंडीशन जो है उनको मेंटेन करनी पड़ेगी। एक तो जो वो काम कर रहे हैं it must be sanction by law, यानी कि कानून के अधिकार अधिकरण में ही होना चाहिए। The proposed action must be necessary in a democratic society for a legitimate aim, यानी कि गवर्नमेंट जो किसी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अगर कोई कानून बनाना चाहता है तो एक जो लोकतांत्रिक हमारे पास समाज है उसमें ये एक्शन जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो तभी जो है अप लेके आया जा सकता है, अदरवाइज़ नहीं। The extent of such interference must be proportionate to the need for such interference. अगर आप इतना ही ज़्यादा इंटरफेयर कर रहे हो तो यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना चाहिए, यानी कि जो इंटरफेरेंस होनी चाहिए ना वो प्रोपोर्शनेट होनी चाहिए कि इस इंटरफेरेंस के लिए इतनी ज़्यादा ज़रूरत है तभी हम ये इंटरफेरेंस कर रहे हैं। There must be procedural guarantees against abuse of such interference. अब समझते हैं कि गवर्नमेंट का क्या आर्गूमेंट था। गवर्नमेंट, आपको मालूम है ना कि जो Electoral Bond scheme थी वो हमेशा एक ही बात बार बार कहती है कि जो ब्लैक मनी है उसको हम ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, जो डोनर की एनोनिमिटी है ना ये भी जो है हम इसको बचा के रखेंगे। क्यों? क्योंकि अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ को पता चलेगा कि भाई कौन सा डोनर कितना पैसा दे रहा है तो हो सकता है कि वो जो है एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दे इस इन्फॉर्मेशन को, है ना, ब्लैकमेलिंग जो जिसको हम कहते हैं वो करना शुरू कर दे। तो इसलिए डोनर की एनोनिमिटी को बरकरार रखना ज़रूरी है, ब्लैक मनी जो है उसको कर्व करना। तो ये दो मेजर एम है, लेजिटिमेट एम जो गवर्नमेंट अपने आर्गूमेंट में रखती है। उनका ये कहना है कि जो ब्लैक मनी है वो तो नॉन कंटेंशियस है, यानी कि वो तो निहित है, ये तो बिल्कुल हमें करना ही करना है। दूसरी चीज़ है डोनर एनोनिमिटी को लेके। तो गवर्नमेंट का ये क्लेम है कि अगर हम डोनर की एनोनिमिटी को बरकरार रखेंगे तो उसकी राइट टू जो प्राइवेसी है के एस पुत्तास्वामी केस में उसको भी हम बरकरार रखेंगे, यानी कि ये it gives effect to fundamental right, ऐसा गवर्नमेंट का क्लेम है। तो अब तीसरा पॉइंट ये है कि जो वोटर्स राइट टू नो है ना, हमें जो जानने का अधिकार है, जो आरटीआई की मैं बात कर रहा था, सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पे सबसे बड़ा जो प्रश्न चिन्ह लगाया था कि आरटीआई जो है यहाँ पे वॉयलेट हो रहा है और ये फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन है। तो गवर्नमेंट ने ये कहा कि जो वोटर्स का राइट टू नो है ना, ये सिर्फ वहीं पे अप्लाई होगा जहाँ गवर्नमेंट के पास कुछ इन्फॉर्मेशन होगी, यानी कि आप आरटीआई जो है तभी अप्लाई कर सकते हो गवर्नमेंट से सूचना का अधिकार लेने के लिए जब उनके पास कोई इन्फॉर्मेशन हो। अगर उनके पास इन्फॉर्मेशन ही नहीं है तो आरटीआई का तो जब सवाल ही नहीं बनता। क्योंकि आप देखिए ना कि जो आ, हमारे पास जो ये पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इनको जो चंदा मिल रहा है Electoral Bond scheme के थ्रू, तो इन पार्टीज़ को भी नहीं पता कि किसने कितना चंदा दिया, क्योंकि सब जगह एनोनिमिटी है, यानी कि गोपनीयता है। तो इसलिए जो कोर्ट का ये मानना है कि जो आरटीआई वॉयलेट हो रहा है तो ऐसा इसमें कुछ नहीं है कि इसमें गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। ओके, अब देखते हैं कि जो प्रोपोर्शनैलिटी टेस्ट है वो कोर्ट ने कैसे लगाया। जस्टिस खन्ना जो है वो कहते हैं कि जो वोटर का राइट टू नो है, आरटीके मैंने यहाँ पे लिखा है, वो it supersedes anonymity, ये गोपनीयता को सुपरसीड करता है, यानी कि उनके जो जानने का अधिकार है ना ये कहीं ज़्यादा बड़ा है बजाय सरकार की गोपनीयता का। सरकार उस इन्फॉर्मेशन को छुपा के रखे, ठीक है, वो अपना एक अलग एम बताते हैं, लेकिन वोटर का जानने का जो अधिकार है वो कहीं ज़्यादा बड़ा एम है। अब जो हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस हैं वो डबल प्रोपोर्शनैलिटी टेस्ट लेके आए। इसमें क्या चीज़ है, देखिए यहाँ पे राइट्स वर्सेस राइट्स है, यहाँ पे दो राइट्स की आपस में लड़ाई है, एक है आरटीआई, दूसरा है राइट टू प्राइवेसी जिसको गवर्नमेंट कहती है, और आरटीआई क्या कहता है, सुप्रीम कोर्ट इसको कहता है। सुप्रीम कोर्ट कहता है ये ज़्यादा बड़ा है, वो कहते हैं ये ज़्यादा ज़्यादा बड़ा है। ये कहते हैं कि प्रोपोर्शनैलिटी टेस्ट जो है वो तभी हम अप्लाई कर सकते हैं जब ये it is directly tested against state action, जो स्टेट का एक्शन है उसके खिलाफ अगर कुछ ऐसा होता है तो हम यहाँ पे प्रोपोर्शनैलिटी टेस्ट लेके आएंगे। लेकिन यहाँ पे तो दो राइट्स की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे कोर्ट्स को इससे कहीं ज़्यादा जाने की ज़रूरत है। और कोर्ट ने क्या एक मेथड निकाला, लीस्ट रिस्ट्रिक्टिव मेथड। अगर गवर्नमेंट कहीं पे भी इंटरफेरेंस कर रही है, कुछ ऐसा कानून लेके आ रही है, मान लीजिए दो कानून लेके आती है, दोनों ही रिस्ट्रिक्टिव कानून है, इंटरफेरेंस वाले कानून है, उसमें से सबसे कम इंटरफेरेंस वाला कौन है, तो वो ज़्यादा बेहतर है, है ना। तो यही कोर्ट्स का ये मानना है कि हम जो है अगर राइट्स वर्सेस राइट्स हो रहा है तो ये देखेंगे कि उसमें से लीस्ट रिस्ट्रिक्टिव कौन है। तो ये इस मेथड की बात करता है, यानी कि whether it has disproportionate impact on any of two rights. फिर वो फर्दर बात करते हैं इसी लीस्ट रिस्ट्रिक्टिव मेथड में ही इलेक्टोरल ट्रस्ट की। ये क्या होता है ये हम समझेंगे अभी थोड़ी देर बाद। Right to donor privacy does not extend to contribution made. अब इसका समझिए सुप्रीम कोर्ट जुडिशरी जो है वो क्या कहती है इसके बारे में। कोर्ट का ओपिनियन था जब भी फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन किया जाता है दो रीज़न से, एक तो होता है कि आप सपोर्ट करते हो उस पॉलिटिकल पार्टी को, दूसरा है as a quid pro quo measure. जैसे मैंने आपको बताया था मैं आपकी मदद करूंगा, आप भी मेरी मदद करिए। तो ये कॉरपोरेशन जो है, बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस, वो गवर्नमेंट के इसी आ, मकसद से जो है वो सपोर्ट करती है। लेकिन जो सपोर्ट ये है एक्सप्रेशन ऑफ सपोर्ट जो एक स्टूडेंट करेगा या आम किसान करेगा वो एक अलग चीज़ है, वो अपने मुद्दे रखेगा, उसके लिए वो सपोर्ट करता है। तो political contribution made by contribution is different than that of another section of population, जैसे स्टूडेंट, डेली वेज वर्कर, उनके अपने इशू है वो करेंगे। तो चीफ जस्टिस ने यहाँ पे ये कहा, the right to privacy of political affiliation does not extend to those contributions which may be made to influence policies. It only extends to contribution made as a genuine form of political support. इसका मतलब क्या है कि गवर्नमेंट जो बार बार कहती है ना कि राइट टू प्राइवेसी, ये जो फंडामेंटल राइट है हम इसको एक्सटेंड कर रहे हैं, तो ये कहते हैं सुप्रीम कोर्ट, हमारे जो चीफ जस्टिस हैं वो कहते हैं कि ये वहीं पे अप्लाई करिए जहाँ पे अगर जेन्युइन सपोर्ट दिखता है पॉलिटिकल पार्टी को, ठीक है। तो वो जो छोटे छोटे जो हमारे वोटर्स हैं, जैसे एक आम आदमी की बात कर लेते हैं, तो उनका राइट टू प्राइवेसी ठीक है बनता है, लेकिन जो बड़े बड़े जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं अगर वो सपोर्ट करते हैं तो उनको प्राइवेट क्यों रखना है, उनको जानना पड़ेगा ना, क्योंकि वो तो भाई गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को बिल्कुल चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से सरकार चला सकते हैं। तो ये वहाँ पे अप्लाई जो है नहीं होता, ये ऐसा चीफ जस्टिस का मानना है। फिर कोर्ट ये भी ऑब्जर्व करती है कि unlimited corporate donation violate free and fair elections. क्या चीज़ है आइए समझते हैं। फाइनेंस एक्ट 2017 में प्रावधान था कि वही पॉलिटिकल पार्टीज डोनेट करेंगी जो पिछले तीन साल में प्रॉफिट में है और साढ़े सात परसेंट मैक्सिमम उनके पास लिमिट है पिछले तीन साल का, पिछले तीन फिजिकल ईयर का, तो वो उतना तक ही डोनेट कर, करेंगी, उससे ज़्यादा नहीं। ये क्लॉज जो है रिमूव कर दिया गया, ओके। और साथ साथ अमेंडमेंट कर दिया गया कंपनीज एक्ट 2013 में, जिसका सेक्शन 182 है, इसमें अमेंडमेंट किया गया। इसमें बात की गई अनलिमिटेड पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन, यानी कि आप जितना मर्जी कंट्रीब्यूट करिए, आपके पास कोई रोकथाम नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है गोपनीयता है, कोई किसी को पता ही नहीं चलेगा तो क्या है। उसके बाद amendment to section 29 C of representation of people act 1951, इसको ख़त्म कर दिया गया।
देखिए इसमें क्या प्रावधान था कि जितने भी कंट्रीब्यूशंस पार्टीज़ के पास अगर बीस हज़ार से ऊपर आती है तो वो इलेक्शन कमीशन के पास उसकी डिटेल भेजी जानी चाहिए थी। ये क्लॉज भी यहाँ से रिमूव कर दिया गया। अब आपको समझ में आ गया होगा कि गवर्नमेंट का क्या क्लेम था, सुप्रीम कोर्ट ने कहाँ कहाँ जो है प्रश्नवाचक चिन्ह लगाए और उसके बाद जो चीज़ें उन्होंने ऑब्जर्व की, एसबीआई को ये डायरेक्शन दिया कि चलो भाई अब तुम भी काम पे लग जाओ। ये आपको दौड़ाते हैं ना, जब आप एसबीआई बैंक में आप जाते हो तो उस काउंटर पे जाओ, उस काउंटर पे, तो इनको भी कुछ ऐसे ही डायरेक्शन दे दी कि जितने भी बॉन्ड यानी कि 12 अप्रैल 2019 से जब ये इशू किया गया था वो सब इलेक्शन कमीशन के पास आप सबमिट करिए, उसकी पूरी डिटेल यानी किसने खरीदा है, कितना डिनोमिनेशन का है, सब कुछ जो है आपको इलेक्शन कमीशन के पास सबमिट करना पड़ेगा। और इलेक्शन कमीशन को भी सख्त निर्देश दिए गए कि जितनी भी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी वो सब पब्लिक करिए फलाना फलाना डेट को। अभी तक हमने जितना देखा वो ये था कि सुप्रीम कोर्ट का क्या मानना था और गवर्नमेंट क्या क्लेम कर रही थी। अभी सुप्रीम कोर्ट जो है फर्दर इससे आगे बढ़ती है और कहती है इसके साथ और भी कंसर्न्स है, वो क्या कि it contradicts its basic idea. Government ये कहती थी कि, कि हम ट्रांसपेरेंसी लेके आएंगे इलेक्शन फंडिंग में, है ना, जैसे एनोनिमिटी की बात वो कर रहे थे। तो यहाँ पे गोपनीयता जो है वो सिर्फ जनता के लिए है या अपोजिशन पार्टीज़ के लिए है, क्योंकि सरकार जो पावर में है वो सब कुछ जानती है। कैसे? क्योंकि आपको मालूम है कि ये जो बॉन्ड बेचे जा रहे हैं ये एसबीआई के द्वारा बेचे गए हैं और ये एसबीआई जो है वो पब्लिक सेक्टर बैंक है, गवर्नमेंट इसकी मालिक है, तो वो जान सकती है ना कि भाई कौन कहाँ से कितना पैसा दे रहा है, सब कुछ दे रहा है, तो वो वहाँ से इन्फ्लुएंस कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ों को। अब ब्लो टू डेमोक्रेसी ऐसा जुडिशरी कहती है, क्योंकि दोस्तों हमारे यहाँ जो डेमोक्रेसी है ना वो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी किसे कहते हैं? जब हम अपना प्रतिनिधि चुन के संसद में भेजते हैं, विधानसभा में भेजते हैं, जैसे एम पी एम एल एस, तो ये हमें रिप्रेजेंट करते हैं वहाँ पे, हमारे इश्यूज़ को वो वहाँ पे पार्लियामेंट में उठाते हैं। लेकिन अगर हमें ही नहीं पता भाई जो इंडिविजुअल है या ऑर्गेनाइजेशन है कहाँ से किसको कितना पैसा मिला, क्या हुआ, तो इट इज़ डेफिनेटली ना a blow to democracy, because voter जो जनता ही तो मालिक है सब कुछ, और जनता को कुछ नहीं पता कि भाई क्या चल रहा है इसके पीछे। नेक्स्ट आपने देख लिया जो सूचना का अधिकार सुप्रीम कोर्ट का ये मानना था कि ये हमारा फंडामेंटल राइट है, इसको वायलेट करता है, तो ये तो बिल्कुल ही हम इसको अलाउ नहीं करेंगे। It is against free and fair election, क्योंकि जो गवर्नमेंट है ना वो सब कुछ जानती है, उसके लिए कुछ गोपनीयता नहीं है, वो तो सब कुछ जानती है, तो वो ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ से उठा के और जो इलेक्शंस हैं उसको वो मैनिपुलेट भी कर सकती है। ये क्रोनी कैपिटलिज्म को बढ़ावा देता है। कैसे? कि आपको मालूम है कि जितनी भी जो लिमिट्स थी पहले सेट की गई थी, जो कॉरपोरेशन कितना फंड करेगा वो सब तो हटा दिया गया ना अब तो। तो कॉरपोरेशन अब कितना भी ज़्यादा फंड, कोई पर्टिकुलर कॉरपोरेशन बहुत ज़्यादा फंड कर दे और गवर्नमेंट को मालूम है कि भाई इस पर्टिकुलर कॉरपोरेशन ने फंड किया है हमें, तो उससे क्या हो जाएगा कि जो मनी और पॉलिटिक्स है उसका एक गठजोड़ हो जाएगा। एक वही क्रोनी कैपिटलिज्म क्या होता है, जो कॉरपोरेशंस होती हैं वो पैसे का इस्तेमाल करके गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो यहाँ पे जो है हमें इसकी पॉसिबिलिटी कहीं हद तक ज़्यादा दिखाई देती है। उसके बाद एडीआर रिपोर्ट 2023 में ये कहता है कि जो Electoral Bond से जो डोनेशन किए गए हैं नेशनल पार्टीज़ को फाइनेंशियल ईयर 2017-18 से 2021-20 तक, उसमें सात 41% की वृद्धि हुई है। तो मतलब इतना ज़्यादा चंदा जो है वो इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू दिया जा रहा है। तो आप देखिए कि कुछ तो इन्फॉर्मेशन एनोनिमस है, यानी किसी को कुछ पता ही नहीं है, तो मतलब बहुत बड़े पैमाने पे जो पैसा इधर से उधर जा रहा है। और उसके बाद जो पार्टी जो पावर में है, यानी कि जो अभी बीजेपी है, उसको सबसे ज़्यादा चंदा चंदा जा रहा है। टोटल जो अगर आप देखेंगे इसी फाइनेंशियल ईयर में 2017-18 से 21-20 तक 9,208 करोड़ आए लगभग, और बीजेपी को 5,272 करोड़ मिले हैं, यानी कि मोर देन 50%। अब ये तो हमने सारे कंसर्न्स देख लिए, किसका क्या कहना था। आइए हम देखते हैं कि क्या सजेशंस, क्या इम्प्रूवमेंट इसके के लिए होनी चाहिए। पहला है कि जो डोनेशन है उसके लिए कुछ रेगुलेशंस होने चाहिए, यानी कि इंडिविजुअल्स या फॉरेन सिटीजन्स है उनको बैन लगाना चाहिए कि बैन मतलब कि जो अगर आप फॉरेन सिटीजन्स हैं तो यहाँ पे आप जो है इस देश की पॉलिसी को भी बदल सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट तो जानती है ना कहाँ से कितना ज़्यादा फंड आ रहा है। तो अगर बाहर से ज़्यादा फंड आएगा तो उसके इंटरेस्ट को भी गवर्नमेंट किस तरीके से अनदेखी कर देगी, क्योंकि पैसा आ रहा है भाई। उसके बाद डोनेशन लिमिट जो है वो सेट करने की ज़रूरत है। इससे क्या हुआ, जो क्रोनी कैपिटलिज्म जिसको हम देख रहे थे उसमें कमी आएगी। कंट्रीब्यूशन लिमिट, यूएस में एक फेडरल लॉ है, वहाँ पे जो डोनर्स हैं ना अलग अलग, उनके ऊपर लिमिट है, यानी कि एक स्टूडेंट कितना डोनेट कर सकता है, एक बिजनेसमैन कितना डोनेट कर सकता है, तो एक लिमिट है। यहाँ पे भी लाने की वो ज़रूरत है। यूके में एक्सपेंडिचर लिमिट है कि आप इतना पैसा ही इलेक्शन में खर्चा कर सकते हो। तो एक्सपेंडिचर में लिमिट करने से क्या होता है ना कि जो फाइनेंशियल एक तरीके से रेस लग जाती है कि हम एकदम पार्टी में अपनी जो चुनाव प्रचार चल रहा है तो बहुत सारा पैसा हम खर्चा कर रहे हैं, स्टेज शो कर रहे हैं, स्टार प्रचारक बुला रहे हैं, तो ये सब हर पार्टी करता है क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ जुटा पाए। तो एक्सपेंडिचर लिमिट पे ध्यान देने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है कि जो पार्टीज़ हैं उसको पब्लिकली फंड करने की ज़रूरत है। जर्मनी में कुछ ऐसा प्रावधान है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी जो इम्पोर्टेंस है, यानी कि पिछले इलेक्शन में उनको कितना वोट मिला, उनके कितने कैंडिडेट संसद में बैठे हुए हैं, तो उस हिसाब से जो है उनको डोनेशन दिया जाता है उनकी इम्पोर्टेंस के हिसाब से। तो ये पब्लिकली फंडिंग होती है। वहीं अगर बात करें सिएटल यूएस में एक स्टेट है, वहाँ पे डेमोक्रेसी वाउचर्स दिए जाते हैं। ये वाउचर्स पहले से ही पब्लिकली फंडेड होते हैं, तो ये इंडिविजुअल्स को दे दिए जाते हैं। फिर वो इंडिविजुअल डिसाइड करता है कि इन वाउचर्स का इस्तेमाल किस तरीके से किया जाना चाहिए, किस पार्टी को वोट देना चाहिए। ओके, अगला है द चिलियन एक्सपेरिमेंट. ये बाहर हुआ था। इसमें क्या था कि जो डोनर्स हैं वो एक चिलियन इलेक्टोरल सर्विस एक तरीके से ये ट्रस्ट कह लीजिए वो बनाते हैं और यहाँ पे पैसा डोनेट करेंगे और ये जो चिलियन इलेक्टोरल सर्विस है ये पॉलिटिकल पार्टी को देगा। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होगा कि पॉलिटिकल पार्टी, देखिए पैसा यहाँ से यहाँ आया और फिर यहाँ से यहाँ गया, ओके, तो पॉलिटिकल पार्टी को पता नहीं चलेगा कि कहाँ से, मतलब इनकी इन्फॉर्मेशन के बारे में नहीं पता चलेगा, इनके पास वो इन्फॉर्मेशन होगी। लेकिन इसके साथ फिर ये कंसर्न है कि अगर इनके साथ नेक्सस बन गया तो फिर इनको भी तो सब कुछ पता चल जाएगा। तो ऐसा इंडिया में सेक्शन 25 कंपनी है, कंपनीज एक्ट 2013 में, वहाँ पे ऐसा प्रावधान है इलेक्टोरल ट्रस्ट का। नेक्स्ट है कि हमको गोपनीयता और पारदर्शिता में बैलेंस स्थापित करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो छोटे-छोटे जो डोनर्स हैं, जो आपको पता है जो इंडिविजुअल डोनर्स हैं, वो जब डोनेट करते हैं ना तो इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं पड़ता गवर्नमेंट के ऊपर, क्योंकि अलग अलग जनता के अलग अलग इश्यूज रहते हैं और बहुत सारी कैटेगरीज में आ जाते हैं वो लोग। वैसा बड़े बड़े कॉरपोरेशन के साथ नहीं है, क्योंकि अगर वो डोनेट करेंगे तो this is quid pro quo arrangement, यानी कि मैं तुम्हारा भला करूँगा अब तुम मेरे मेरा करो, ठीक है। तो इसमें बैलेंस लाने की ज़रूरत है। एक नेशनल इलेक्शन फंड की स्थापना भी की जा सकती है। यही नेशनल इलेक्शन फंड जो है वो पार्टीज़ को फंड एलोकेट करेगा बेस्ड ऑन their performance. कुछ देख लेते हैं रिकमेंडेशंस क्या आई हैं। पहले Indrajit Gupta committee state funding of election उन्नीस में इसको बनाई गई थी इस कमेटी को। जो स्टेट है वो खुद ही इलेक्शन को फंड करे, वो सिर्फ नेशनल और स्टेट पार्टीज़ है उनको दे, बाकी को नहीं, इंडिविजुअल्स को नहीं। तो ये जो फंडिंग होनी चाहिए ये पार्शियल होनी चाहिए, यानी कि पूरी फंडिंग नहीं होनी चाहिए। इनिशियली हम क्या कर सकते हैं कि state funding should be provided in kind, जैसे कि मान लीजिए कुछ सुविधा जो है स्टेट अपनी तरफ से दे दे और उसके पैसे वगैरह वो चार्ज ना करे, या फिर कुछ सब्सिडी वगैरह जैसे चलता है ना कि कोई चीज़ आप बहुत सस्ते में अवेलेबल करा दे, तो इस तरीके का कुछ प्रावधान हमको लेके आना चाहिए। दूसरी इलेक्शन कमीशन रिकमेंडेशन 2004 की रिपोर्ट क्या कहती है, पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो है अपना जितना अकाउंट है वो एनुअली पब्लिश करना चाहिए। स्क्रूटनी जो है जनता के द्वारा हमेशा होनी चाहिए, जनता भी देख सके और जो एंटिटीज़ हैं वो भी उसको स्क्रूटनाइज कर सके, यानी कि क्या आपको पता होगा ना, वो देख सके और कुछ गड़बड़ी हो तो वो गवर्नमेंट को रिपोर्ट कर सके। नेक्स्ट हमारा लॉ कमीशन उन्नीस सौ निन्यानवे में ये टोटल स्टेट फंडिंग जो है उसको सपोर्ट करता है। ये कहते हैं ये तो डिज़ायरेबल ही है, इसको करना ही चाहिए। ओके, जो बाकी अदर रिसोर्सेज से जो पैसा आता है उसको एक तरीके से पूरी तरीके से बंद कर दिया जाना चाहिए। और ये बात करता था कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में कुछ अमेंडमेंट लेके आए, जैसे सेक्शन 78A, उसमें क्या प्रावधान है, उसमें ऑडिट की प्रावधान है, मतलब किस तरीके से आपको जो अकाउंट है उसकी मेंटेन करना चाहिए। तो एक तरीके से पूरी तरीके से स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए। तो अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ वहाँ से कंप्लाई नहीं कर पाती है तो उनके लिए पेनल्टीज़ का भी प्रावधान है। तो अंत में हम आ जाते हैं कंक्लूजन। कंक्लूजन मैंने आपको बताया था कि आपने जितनी कहानी लिखी है उसको आप शॉर्ट में थोड़ा सा लिख दीजिए और वे फॉर्मेट लिख दीजिए। ओके, जो Electoral Bond scheme है हमने देखा था कि सुप्रीम कोर्ट ने इसको स्ट्राइक डाउन किया, एक लैंडमार्क वर्डिक्ट है, क्योंकि यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स की सुप्रीमेसी की बात की गई है ना, आपने देखा था आरटीआई की बात की गई, तो ये सब आप वहाँ पे लिख देंगे। इट अपहोल्ड डेमोक्रेसी, जहाँ आप आपने देखा ना कि जो राइट्स वर्सेस राइट्स था, तो वहाँ पे जो इंडिविजुअल राइट्स था उसको प्राथमिकता दी गई। Highlighted the violation of RTI, okay, ये हमने देख लिया। सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि गवर्नमेंट जो है अपने मनमाने तरीके से कोई लॉ नहीं बनाएगी, अगर it violates basic structure then there is a judiciary who is going to interfere. Okay, तो ये सब चीज़ें आप कंक्लूजन में लिख दीजिए। तो दोस्तों अभी हमारी ये क्लास खत्म होती है, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।